नमस्कार दोस्त, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एलआईसी के आईपीओ के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कैश लेकर रहो तैयार, देश का सबसे बड़ा आईपीओ एलआईसी ला रहा है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप एलआईसी लवर हैं और एलआईसी में यदि आपका बीमा है तो तो आपके लिए सोने पे सुहागा है। और यदि आप लोग आईपीओ के जरिए पैसे कमाना चाहते हैं तो एलआईसी का आईपीओ आपको कर सकता है मालामाल। तो जो एलआईसी का ये जो आईपीओ आने वाला है दोस्तों, इससे आपको किस प्रकार का फ़ायदा हो सकता है और आईपीओ क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, इससे कैसे पैसे कमाए जाते हैं, तो बने रहिए Jk EduTech के साथ। पूरा डिस्कशन जो है आज हम इस वीडियो में करेंगे। देखिए, आईपीओ का मतलब होता है initial public offering. Initial public offering IPO का पूरा नाम होता है। जब कोई शेयर पहली बार बीएसई और एनएसई पर लिस्ट होता है तो उसे बोलते हैं आईपीओ। यानी आईपीओ के जरिए ही कंपनी जो है बीएसई यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज दोनों पर जो है लिस्ट होती है और इसमें जो है बम्पर कमाई का मौका मिलता है। यानी कहने का मतलब है दोस्तों, इसमें आपको सात से दस दिनों के भीतर भीतर आपका पैसा दो गुना, तीन गुना, चार गुना हो सकता है, क्योंकि जितना ज़्यादा डिमांड होगी आईपीओ में और जितनी ज़्यादा बार लिस्टिंग होगी, जितना ज़्यादा टाइम लोग इसको सब्सक्रिप्शन करेंगे, उतना ज़्यादा बेनिफिट आपको इस आईपीओ से मिल सकता है। तो यदि सपोज कीजिए कि एलआईसी के का जो आईपीओ है, इसमें आपको किस तरह से फ़ायदा हो सकता है। देखिए, एलआईसी आपको पता होगा कि LIC life insurance corporation India की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी है जो हेल्थ सेक्टर से है, यानी कि स्वास्थ्य सेवाएं, इंश्योरेंस, स्वास्थ्य का इंश्योरेंस करने वाली एक कंपनी है। तो एलआईसी में जो है आपको छप्पर फाड़ के यहाँ पर पैसा मिल सकता है। और दूसरे सबसे बड़ी बेनिफिट ये है कि यदि आप एलआईसी के शेयर होल्डर हैं, यानी कि यदि आपका बीमा, यदि आपने अपना इंश्योरेंस, अपने हेल्थ का इंश्योरेंस एलआईसी में कराया है, तो ये आईपीओ आपके लिए जो है गोल्डन चांस बन सकता है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर, क्योंकि कंपनी का ए, ए, ए आईपीओ जो है, जो एलआईसी के पॉलिसी धारक हैं उनको जो है ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। तो वो किस प्रकार का बेनिफिट मिलने वाला है ये भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो प्लीज़ बने रहिए वीडियो में अंत तक। देखिए, जो एलआईसी के जो ग्राहक हैं, यानी कि एलआईसी के जो शेयर होल्डर हैं, उनको जो है टेन परसेंट का स्टेक यहाँ पर मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, दस परसेंट का स्टेक यहाँ पर एलआईसी के पॉलिसी धारकों को मिल सकता है अन्य लोगों की तुलना में। तो यानी यदि आप एलआईसी होल्डर हैं तो आप लोगों के लिए एक बढ़िया चांस है यहाँ पर पैसे कमाने का। अब बात करेंगे कि एलआईसी यानी कि life insurance corporation of India को जो है इंडियन गवर्नमेंट ने जो है इसमें अपना स्टेक बेचने की योजना चल रही थी और एलआईसी के शेयर को बेचकर जो है वो इससे फंड इकट्ठा करने की कोशिश कर रही है और एलआईसी का फंड, एलआईसी का शेयर बेचेगी, हिस्सेदारी बेचेगी सरकार, तो इसके लिए उसे मार्केट में इसे अलॉट कराना पड़ेगा। तो इसीलिए दोस्तों एलआईसी का आईपीओ लॉन्च होने जा रहा है।
और आपको बता दें कि एलआईसी के पास करीब 12 लाख एजेंट है। जी हाँ दोस्तों, यानी कि कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक हर देश में जो है, हर स्टेट में, भारत देश के हर देश में जो है पैंसठ सौ शाखाएं हैं और 12 लाख एजेंट हैं। यानी कि एलआईसी में तकरीबन 12 लाख से ऊपर जो है एजेंट यहाँ पर एक्टिव हैं, काम कर रहे हैं और 6500 से अधिक इसके ब्रांचेज हैं। तो आप सोच सकते हैं कि कितना बड़ी, कितनी बड़ी इंश्योरेंस कंपनी है। यानी कि ये जो एलआईसी का जो आईपीओ आएगा ये इस सदी का और इस पूरे स्टॉक मार्केट का सबसे बड़ा आईपीओ होने वाला है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो है थोड़ा सा वेट करें और कैश लेकर तैयार रहें, क्योंकि एलआईसी का जो ये आईपीओ है इसमें आपको छप्पर फाड़ के पैसे कमाने का मौका देगा। देखिए एलआईसी तो वैसे भी सबसे बड़ी कंपनी है, इसके पहले भी आईपीओ आए हैं जैसे बर्गर किंग, ठीक है, उसके बाद हैप्पीएस्ट माइंड का आया था आईपीओ, फिर एंजल ब्रोकिंग का आया था आईपीओ, ठीक है। अभी हाल में दोस्तों एक पेंट वाली कंपनी का भी आईपीओ आया था, ठीक है। तो आईपीओ में पैसे कमाने का बढ़िया मौका है, लेकिन इसके लिए आपको करना क्या है। देखिए आईपीओ में शेयर खरीदने के लिए या आईपीओ में अप्लाई करने के लिए सेबी के नियमानुसार आपके पास एक Demat अकाउंट होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, यदि आपके पास Demat खाता नहीं है तो अब आप तब आप आईपीओ के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो अभी तक आपके पास Demat अकाउंट नहीं है तो नीचे दिए नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर क्लिक करें, हम जो है और हमारी पूरी टीम जो है आपका Demat अकाउंट खोलने में मदद करेगी। आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके Demat अकाउंट आसानी से खोल सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी बिना एक रुपया खर्चा किए आपका फ्री में अकाउंट ओपन हो जाएगा। दोस्तों जो 2021 का जो बजट पेश हुआ है, हमारे देश की जो फाइनेंशियल मिनिस्टर हैं श्रीमती निर्मला सीतारमन जी, उन्होंने जो है पहले तो 2020 में बात हो रही थी कि 2020 में एलआईसी का आईपीओ आएगा, लेकिन कोरोना की वजह से ये टल गया। लेकिन इस साल जो है अक्टूबर तक जो है एलआईसी का आईपीओ आ सकता है। और एलआईसी के क्षेत्र में यानी कि इंश्योरेंस के सेक्टर में जो बजट पेश हुआ है दोस्तों, उसमें चौहत्तर परसेंट एफ डी I यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट इंश्योरेंस यहाँ पर चौहत्तर परसेंट की हिस्सेदारी जो है इंश्योरेंस कंपनियों को दी गई है। यानी कि सबसे ज़्यादा फंड रेज और सबसे ज़्यादा सहूलियत इस बजट में उन लोगों को मिलने वाली है जो कंपनियां हेल्थ सेक्टर और इंश्योरेंस सेक्टर से हैं। क्योंकि ये इसका जो प्रीमियम प्राइस होगा दोस्तों वो थोड़ा सा महंगा हो सकता है, लेकिन एलआईसी का जो ये आईपीओ आने वाला है ये अब तक का सबसे बड़ा वैल्यूएशन वाला आईपीओ हो सकता है। तकरीबन 10 लाख करोड़ से भी ऊपर हो सकता है इसकी वैल्यूएशन, क्योंकि H D F C, H D F C life insurance, H D F C bank, T C S और इन्फोसिस जैसी इनसे भी बड़ी ये ये चूँकि स्टॉक मार्केट की सबसे बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, लेकिन एलआईसी का आईपीओ इनको भी पछाड़ सकता है। क्यों? क्योंकि एलआईसी पर लोगों का भरोसा पहले से था और अब भी है। यदि आप किसी से भी पूछें कि आप कोई बीमा करना करवाना चाहते हैं तो किस में कराएंगे, तो लोग साफ बोलेंगे कि एलआईसी, जैसे कि लोग बोलते हैं ना, ठंडा मतलब कोका कोला, कोलगेट मतलब पेप्सो, मतलब टूथब्रश का मतलब पेप्सोडेंट या कोलगेट, उसी तरह जूते में या तो नाइक या तो आ, अन्य ब्रांड जो होते हैं। इसी प्रकार जो है एक ब्रांड है दोस्तों, इंश्योरेंस सेक्टर का एक ब्रांड है दोस्तों एलआईसी। तो हर किसी के जुबान पर एलआईसी का नाम रहता है और यहाँ पर जो है आपको एक बढ़िया पैसा कमाने का मौका है, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तो प्लीज़ आप इसे मिस मत कीजिएगा, क्योंकि एलआईसी जो है आपके पैसे को चार गुना पाँच गुना करके यहाँ पर देगी। क्योंकि ज़्यादातर लोग जो इंश्योरेंस सेक्टर में अपने पैसे को निवेश करते हैं या इंश्योरेंस कराते हैं वो एलआईसी को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, क्योंकि इसलिए क्योंकि उनका भरोसा एलआईसी पर पहले से था और अब भी है। इसीलिए एलआईसी का टैगलाइन है दोस्तों, ज़िंदगी के बाद, ज़िंदगी के बाद भी, ज़िंदगी ज़िंदगी से पहले और ज़िंदगी के बाद भी, यानी कि एलआईसी ज़िंदगी से पहले भी आपको बोनस देता है और यदि आपका एक्सीडेंटल हो जाता, एक्सीडेंटल केस हो जाता है, यानी कि आकस्मिक यदि मृत्यु हो जाती है किसी की, तो जो एलआईसी के जो पॉलिसी होल्डर होते हैं उनको जो है इसका मुआवजा एलआईसी कंपनी देती है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जितनी बड़ी आईपीओ आती है उसमें हम हमें जो है आईपीओ अलाट क्यों नहीं हो पाता है। ये सबसे बड़ी समस्या है कि एलआईसी अलाट क्यों नहीं हो पाता है। एलआईसी का जो आईपीओ है इसमें देखिएगा बहुत से लोगों को जो है अलाटमेंट मिलेगा ही नहीं। इसके पहले भी बहुत बड़े बड़े आईपीओ आए 2020 में कोरोना काल में, लेकिन उन लोगों को भी आईपीओ नहीं मिला जिन लोगों ने अप्लाई किया था। ज़्यादातर लोगों को आईपीओ अलाट नहीं होता है। तो आज इस वीडियो में मैं कुछ ऐसी सीक्रेट चीज़ें बताऊंगा जिसके ज़रिए जो है आपको आईपीओ आसानी से अलाट हो जाएगा। तो इस वो कौन सी ट्रिक है दोस्तों जिसके ज़रिए आईपीओ आसानी से आपको, बने रहिए Jk EduTech के साथ, अभी मैं उस बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ। देखिए आईपीओ में यदि आप 10 लाख, 100 लाख, 200 लाख एक ही बार में खरीदना चाहते हैं तब आपको अलाट नहीं मिलता है। आपके पास यदि देखिए, यदि आप एक चालाक इन्वेस्टर हैं तो यदि आप आईपीओ में आ, अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए आप 2-3 Demat अकाउंट खोलिए। जैसे एक ही पैन से नहीं, क्योंकि एक पैन से एक कंपनी में एक ही Demat अकाउंट ओपन हो सकता है। तो जैसे कि एंजल ब्रोकर है, अप स्टॉक्स है, जेरोधा है, तो अपने परिवार में जितने लोग हैं उन सबके नाम से जो है एक एक Demat अकाउंट ओपन कीजिए, ठीक है। अब उसमें आप Demat अकाउंट ओपन करेंगे तो होगा क्या, यदि दो दो लॉट की साइज़ में, क्योंकि जब आपको पता है कि जो आईपीओ आता है उसकी लॉट साइज में आती है, यानी एक शेयर नहीं खरीद सकते, एक शेयर का बंडल होता है, यानी कि 10 शेयर, 50 शेयर, 100 शेयर ऐसे एक लॉट में आता है, जिस तरह आप फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग करते हैं। तो जितने भी फैमिली में आपके मेंबर हैं उनके नाम से आप Demat अकाउंट ओपन कर लीजिए और सबके Demat अकाउंट से दो दो लॉट की साइज में जो है आईपीओ अप्लाई कीजिए। सपोज कीजिए यदि आपके परिवार में 5 लोग हैं और दो दो अलॉट, दो दो की लॉट की साइज में आईपीओ अलाट करते हैं तो आपको 10 लॉट आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा कि हेल्थ और इंश्योरेंस का सेक्टर हमेशा बना रहेगा और हमारे देश की जो फाइनेंशियल मिनिस्टर हैं वो भी इनको सपोर्ट करना चाहती है, क्योंकि कोरोना काल में सभी लोगों ने देख लिया कि हेल्थ सेक्टर कितनी मजबूती के साथ खड़ा रहा।
तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे। और हाँ, यदि आपको आईपीओ एवं अन्य स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो नीचे आप कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। अबाउट वाले सेक्शन में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, वहां से भी मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का एक बार तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।